राचसमन जिले के खमनोर थाना पुलिस ने बड़ी और एहम कारवाई को अंजाम देते हुए दो अवैद बजरी खनन करती फोक लेन मशीने जब्त की है थाना धिकारी भगवान सी ने बताया की सलोधा पंचैट के बनास नदी में अवैद बजरी खनन की सूचना मिले जिस पर मैं जापते के साथ मौके पर पहुचे जहां पर अवैद बजरी खनन करते दो फोक लेन और दो ट्रैक्टर पाएक है जैसे हैं बनास नदी में हमारी टीम पहुची बजरी माफिया अपने ट्रैक्टर को लेकर फरार हो गये लेकिन मशीनों को ले जाने में नाकाम रहे बाद में पुलिस टीम ने बनास नदी में उतर कर मशीन को जब्ट किया और एक खमनोर थाने ले गया इसके पर शाहत माइनिंग विभाग को सुचिक कर दिया कर दिया सराज आपने एक लेंट्यों जब्त किये हैं क्या कुछ केनत है अमको सुचना मिली थे आगे से कि कल गही रात्री में है कि ये सरवदा गाहों में कोई दिया बना तो उसमें अवे जुरू से खनन हो रहा है और नदी में कोई जो आपक्लेंट मेसीन चल रही है कि उसना पर जापते के साथ गया था वह दो अलेंट्या मौके मिली जो आवे खनन कर रही थी जिनको मौके पर डिटेंग की उसके वाद मौके पर दो टेक्टर वोल भी थे जिसमें यह बदरी खनन करके बढ़ी जारी थी अंदर होने से वह कुछ दूरी और नदी में भुक कि उसना पर जारी तोरियन वाल्ट स्कूल प्ले ग्रूप नरसरी से कक्षा पांच वी तक सिबी ऐसी कोर्स हमारे यहां बच्चों के लिए विशेश रंगीन आकर्शक क्लासिस उच्ची योग्यता और अनुभवी सिक्षक स्टार कमफीस शुल्क संरचना जो सभी लोगों के लिए असानी से प्रबंधन की जा सकती है घर जो ऐसा महौल स्वच्चता और सुरक्षा का पूरा ध्यान सिसी टीवी कैमरे और स्मार्ट क्लासिस बच्चों के लिए अतिरिक्त कती वीधिया इंडोर और आउट्डोर गेम्स अन्यस सेक्षनिक कती वीधिया संगीत और वीडियो सोवेधाई परिवहन सोवेधा डिजिटल मिडिया के माध्यम से दैनिक अपडेट मल्टी माधल ले 9587-290784